गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम ट्रांसफॉर्मेशन का अगला पार्ट करेंगे डिग्रीज़ का, डिग्रीज़ चेंज करना, Degrees Of Comparison. सबसे पहले बच्चों ये समझ लो, डिग्रीज़ एडजेक्टिव की होती हैं और एडजेक्टिव नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताने वाले वर्ड्स को कहा जाता है। तो डिग्रीज़ में तीन तरह की डिग्री होती हैं, पॉजिटिव, कंपेरेटिव और सुपरलेटिव। पॉजिटिव यानी नॉर्मल, जैसे रिच, तो उसकी कंपेरेटिव डिग्री हो जाती है रिचर और सुपरलेटिव डिग्री हो जाती है रिचेस्ट। तो जब रिच यानी नॉर्मल, रिचर कंपेयर होता है दो के बीच में, उससे ज़्यादा, और रिचेस्ट सुपरलेटिव जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है सबसे ज़्यादा, यानी दो से ज़्यादा। अब वो तीन हो सकते हैं या पूरा देश, पूरा वर्ल्ड हो सकता है। तो इस तरह से हम ई आर और ई एस टी लगाकर डिग्री चेंज करते हैं, लेकिन सिर्फ ई आर और ई एस टी लगाने से ही नहीं होता, थोड़ा सा और भी चेंज होता है। जैसे बिग, बिग में जब हम ई आर लगाते हैं तो जी को डबल कर लिया, बिगेस्ट। यानी जब कोई वर्ड कॉन्सोनेंट हो, उसके पहले अगर वॉवल हो तो वो वर्ड जो कॉन्सोनेंट है वो डबल हो जाता है। इसी तरह से अगर कोई वर्ड एंड हो रहा है ई से, तो जब हम उसमें ई आर लगाएंगे तो सिर्फ आर लगाएंगे, वाइटर वाई टेस्ट। बच्चों ये आपको बहुत ध्यान देने की ज़रूरत होगी, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि हम बिग से बिगर, बिगेस्ट और वाइट से वाइटर और वाइटेस्ट बनाएं। वाइटेस्ट से वाइट भी बनाना पड़ता है और वाइटर भी। तो जब भी हम इन वर्ड से इस पर चेंज करते हैं तो हमें ये भी देखना चाहिए कि उसकी स्पेलिंग क्या। अक्सर क्या गलती करते हैं बच्चे, इसमें से ई आर हटा देते हैं, ई एस टी हटा देते हैं, तो यहाँ पर जो वाइट है वो विट बन जाता है। उसी तरह से अगर किसी वर्ड के एंड में वाई आ रहा है, जब हम उसमें ई आर लगाते हैं तो हम उसे आई में चेंज कर लेते हैं, वाई को आई में चेंज करते हैं, हैप्पियर और हैप्पीएस्ट। तो बच्चों ये कुछ तरीके हैं जिनसे हम डिग्री चेंज करते हैं। इसके अलावा कुछ वर्ड ऐसे होते हैं जिसमें ई आर और ई एस टी नहीं लग सकता, जैसे ब्यूटीफुल है, उसमें हम मोर और मोस्ट का यूज़ करते हैं, यानी मोर ब्यूटीफुल और मोस्ट ब्यूटीफुल।
तो ब्यूटीफुल, इंटेलिजेंट, डिफ़िकल्ट, इस तरह के जितने भी वर्ड होते हैं जिसमें ई आर नहीं लगता उसमें मोर कंपेरेटिव में और मोस्ट सुपरलेटिव में लगाते हैं। इसके अलावा कुछ वर्ड ऐसे होते हैं जिनके अपने प्रॉपर वर्ड होते हैं, इनमें ई आर और ई एस टी जैसे वर्ड नहीं लगते, जैसे गुड का कंपेरेटिव बेटर और सुपरलेटिव बेस्ट, बैड का कंपेरेटिव वोर्स और वर्स्ट। ठीक है बच्चों, आपको मैं पूरी टेबल भेजूंगी आपके व्हाट्सएप ग्रुप पर, आपको ये याद करनी है। अब शुरू करते हैं कि हम डिग्री कैसे चेंज करेंगे। सबसे पहले बच्चों हमें सेंटेंस की फॉर्मेशन समझ में आनी चाहिए, फर्स्ट और सेकंड टाइप। तो जो फर्स्ट टाइप के सेंटेंस होते हैं उसमें नाउन या प्रोनाउन दो होते हैं, जैसे Rama is taller than Reena. तो यहाँ पर एक नाउन रमा है और एक नाउन रीना है। तो इस तरह के सेंटेंस में दो तरह के नाउन, दो प्रोनाउन हो सकते हैं, एक नाउन एक प्रोनाउन हो सकता है, लेकिन दो होंगे। दूसरी तरह के जो सेंटेंस होते हैं उसमें हमारे पास सिर्फ एक ही नाउन होता है, जैसे iron is the most useful metal. इसमें हमारे पास सिर्फ एक ही नाउन है आयरन, इसके साथ कंपेयर करने के लिए दूसरा हमारे पास कोई मेटल नहीं है। तो आज हम फर्स्ट टाइप के सेंटेंस को चेंज करना सीखेंगे। Rama is taller than Reena. तो जब हमारे पास ऐसे सेंटेंस हो जिसमें हमारे पास दो नाउन या दो प्रोनाउन या एक नाउन एक प्रोनाउन कुछ भी हो सकता है, तो हम उसे चेंज कैसे करते हैं। Rama is taller than Reena. सबसे पहले बच्चों इसकी देखो, यहाँ पर ये सब्जेक्ट है जो कि नाउन भी है, ये वर्ब हो गई। टॉलर हमारा एडजेक्टिव की डिग्री है कंपेरेटिव, then comparative degree के साथ हमेशा आता है, और ये हमारा ऑब्जेक्ट है जो कि नाउन भी है। तो चेंज करने के लिए सबसे पहले हम सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट की जगह और ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट की जगह रखते हैं। तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट रीना पहले आ जाएगा, is not एक चीज़ हमेशा याद रखना, कोई भी डिग्री पॉजिटिव और कंपेरेटिव में अगर एक नेगेटिव है तो दूसरी एफर्मेटिव बनेगी और एक एफर्मेटिव है तो दूसरी नेगेटिव बनेगी। दोनों नेगेटिव नहीं होती और दोनों ही एफर्मेटिव नहीं होती। तो ये वाली सेंटेंस हमारा एफर्मेटिव में है तो दूसरा सेंटेंस हमारा नेगेटिव में बनेगा। तो रीना इज़ नॉट, ये हमारे जो डिग्री वाला पार्ट है हमें ये चेंज करना होता है। तो पॉजिटिव डिग्री में ये हमारी कंपेरेटिव डिग्री है और ये हमारी पॉजिटिव में हमें चेंज करना है। पहले टाइप के सेंटेंस में सिर्फ यही दो होते हैं, सुपरलेटिव में चेंज नहीं होता। Reena is not so tall as Rama. तो हमने यहाँ पर क्या देखा, पहले तो हमें एफर्मेटिव और नेगेटिव का ध्यान रखना है, एफर्मेटिव से नेगेटिव और नेगेटिव से एफर्मेटिव। ऐसा कोई रूल नहीं है कि सिर्फ जो कंपेरेटिव डिग्री है वो एफर्मेटिव होगी और उसकी पॉजिटिव नेगेटिव में बदलेगी। अगर कंपेरेटिव नेगेटिव है तो फिर पॉजिटिव एफर्मेटिव में होगी, ठीक है। और सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट आपस में चेंज हो जाते हैं, सब्जेक्ट की जगह ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट की जगह सब्जेक्ट, एफर्मेटिव की जगह नेगेटिव और नेगेटिव की जगह एफर्मेटिव। अब पॉजिटिव डिग्री की पहचान होती है सो एज या एज एज, यानी एज एज भी हो सकता है और सो एज भी हो सकता है। ज़्यादातर नेगेटिव में सो एज का यूज़ करते हैं और एफर्मेटिव सेंटेंस में एज एज का यूज़ किया जाता है। तो इसके बीच में जो खाली जगह है वहाँ पर हमारी पॉजिटिव डिग्री आती है, as tall as, as rich as, ठीक है। अब कुछ सेंटेंस देखते हैं इसी नियम के अनुसार। Shimla is cooler than Delhi, तो दिल्ली जो कि ऑब्जेक्ट है सब्जेक्ट की जगह आ जाएगा, is not so cool as Shimla. तो दोनों हो गए हमारे, शिमला ऑब्जेक्ट की जगह आ गया, दिल्ली सब्जेक्ट की जगह आ गया, इज़ है उसका is not हो गया, यानी एफर्मेटिव से नेगेटिव हो गया। एक सेंटेंस और देखते हैं, I am not richer than you. यहाँ पर हमारा कंपेरेटिव डिग्री नेगेटिव में है।
सब्जेक्ट आई है और ऑब्जेक्ट you है, तो ऑब्जेक्ट को यहाँ पर लेकर आते हैं। You are, आई के साथ एम आता है लेकिन यू के साथ आर आएगा। नॉट हटाना है हमें, you are as rich as I. तो बच्चों हमें ये पता कैसे चलेगा कि हमारा सेंटेंस सही है या गलत है? मैंने आपको पहले भी ट्रांसफॉर्मेशन में बताया था, ट्रांसफॉर्मेशन में मीनिंग चेंज नहीं होता, सिर्फ उसकी फॉर्म चेंज होती है। तो I am not richer than you, मैं तुमसे ज़्यादा अमीर नहीं हूँ। तो दूसरे शब्दों में कहें you are as rich as I, तुम भी उतने ही अमीर हो जितने कि मैं। यानी दोनों का मतलब एक जैसा, इसका मतलब हमारी डिग्री जो है वो बिल्कुल सही बनी है। अब ये तीन सेंटेंस हमने देखे थे कंपेरेटिव से पॉजिटिव में चेंज करने के लिए। अब कुछ सेंटेंस पॉजिटिव से कंपेरेटिव में चेंज करने के लिए। She is as intelligent as you, तो एज इंटेलिजेंट एज you आ रहा है, इसका मतलब ये है हमारी पॉजिटिव डिग्री और इसे हमें चेंज करना होगा कंपेरेटिव डिग्री में। नियम वही रहेंगे, शी की जगह यू और यू की जगह she, is है तो is not और is not होता तो इज़ होता है यहाँ पर। तो यहाँ पर you are not, comparative में मोर वर्ड का यूज़ करेंगे इंटेलिजेंट के साथ। You are not more intelligent than she. I am not as weak as you. You are, क्योंकि नेगेटिव ऊपर है तो हमने एफर्मेटिव बनाएंगे, you are weaker, weak की कंपेरेटिव डिग्री वीकर होती है, then I या मी भी लिखा जाता है कभी-कभी। बच्चों इस सेंटेंस में Raja is not so happy as his younger brother, यहाँ पर मेन जो ऑब्जेक्ट है वो ब्रदर है, लेकिन ब्रदर के साथ हिज और यंगर भी आ रहा है। तो जब हम इस ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट की जगह रखेंगे तो हम इन तीनों वर्ड्स को रखेंगे, his younger brother is, यहाँ पर हैप्पी की कंपेरेटिव है हैप्पियर, और कंपेरेटिव डिग्री में then लगाना ज़रूरी होता है।
Raja. His younger brother is happier than Raja. तो बच्चों, इस सेंटेंस से हमें ये पता चलता है कि अगर हमारा सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट दो या उससे ज़्यादा वर्ड से मिलकर बना है तो हमें वह सारे तो हमें वो सारे वर्ड यूज़ करने होते हैं। कभी-कभी बच्चे गलती कर देते हैं कि एक ही वर्ड को लेकर आते हैं, जबकि हिज और यंगर भी, अगर यहाँ पर हिज यंगर ब्रदर होता तो वो ऑब्जेक्ट की जगह यहाँ पर चला जाता, और अगर यहाँ है तो वो तीनों ही वर्ड यहाँ पर आएंगे। ठीक है बच्चों, तो आज हमने डिग्री में क्या-क्या देखा है। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि डिग्री की पहचान कैसे करते हैं। पॉजिटिव डिग्री में एज और एज के बीच में पॉजिटिव डिग्री आती है। पॉजिटिव डिग्री में एज और एज का यूज़ होता है या सो एज का यूज़ होता है। कंपेरेटिव डिग्री में डिग्री के बाद देन का यूज़ होता है और सुपरलेटिव डिग्री में दा का यूज़ होता है और उसके बाद डिग्री आती है। तो पॉजिटिव में डिग्री बीच में आती है सो और एज या एज एज के, कंपेरेटिव में देन से पहले आती है और सुपरलेटिव में दा के बाद आती है। तो ये वर्ड आपको याद करने हैं। डिग्री की आपको पहचान होनी चाहिए कि जो डिग्री आप करने वाले हैं वो कौन सी डिग्री है, और जब उसे चेंज करेंगे, अगर हमें पॉजिटिव से कंपेरेटिव में चेंज करनी है तो देन लगाएंगे, और अगर सुपरलेटिव में चेंज करनी है तो दा लगाएंगे। बच्चों, आज मैं आपको जो व्हाट्सएप ग्रुप पर एक्सरसाइज भेजूंगी उसमें आज आपको सेंटेंस नहीं करने, आप मुझे पूरी एक्सरसाइज में ये लिखकर बताएंगे कि ये टाइप वन है या टाइप टू है। कोई सेंटेंस है I am richer than you, तो आपको अंडरलाइन करके ये भी बताना है कि आई है और यू है, यानी एक यहाँ पर नाउन या प्रोनाउन ये है और एक नाउन या प्रोनाउन ये है। तो मुझे आज आपका यही वर्क देखना है कि आपको नाउन और प्रोनाउन का पता है और आपको सेंटेंस समझ में आ रहा है कि, और साथ ही आपको डिग्री भी लिखकर भेजनी है, ये पॉजिटिव डिग्री है या कंपेरेटिव डिग्री है। तो आज का आपका होमवर्क यही रहेगा।